हेलो इस्ट्वेंट्स वेलकम टू और चैनल आज हम सेट चैप्टर के दूसरे लेक्चर में सबसेट और पौवर सेट के बारे में पढ़ेंगे इससे पहले इस्ट्वेंट्स अगर आपने सेट चैप्टर का लेक्चर वन नहीं देखा है तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके उसका लिंक देख लीजिएगा और उस वीडियो को देखकर ही इस वीडियो को देखिएगा जिससे की आपको आगे का सारा मेंटर क्लियर होगा पिछले लेक्चर में मैंने representation of sets इसका introduction, roaster method, set builder method और types of sets के बारे में बताया है अब ये आज का जो वीडियो है उसके आगे का portion है तो अब इसमें हम subset के बारे में सुरू करते हैं subset की definition है if every element of set A is an element of B then A is called a subset of B means कि अगर किसी set A के सारे element किसी दूसरे set B में हैं तो set A जो है वो B का subset कहलाएगा और इसको हम represent करेंगे A is subset of B इसको पढ़ा जाएगा A is subset of B इस तरीके से हम इसको represent करते हैं A और यहाँ पर ये U horizontal ले लिया जाता है right side में capital U और B इदर लिख दिया जाएगा अब यहाँ पर इसके नीचे कभी equal लगता है कभी नहीं लगता है ये अब आगे देखिएगा क्या होता है तो इस तरीके से हम subset को represent करेंगे और इसको पढ़ा जाएगा A is subset of B एक example से देखिएगा जैसे कि अगर कोई set A है 1, 3, 4 और set B है 1, 2, 3, 4, 5 तो आप यहाँ पर देख रहे हैं कि A के सारे element B में हैं तो A B का subset होगा तो हम यहाँ पर लिखेंगे here A is subset of B अब यहाँ पर कब equal लगना है कब नहीं लगना है तो इसके लिए students आप देखिए कि proper और improper subset क्या होता है proper and improper subset यह क्या होता है proper subset students क्या होता है कि अगर A के सारे element B में हैं बट B के सारे element A में नहीं हैं तो इसको हम कहते हैं proper subset जैसे यहाँ पर इस proper subset का example आप देखिएगा यहाँ पर जैसे कि अगर A जो है माल लेते हैं हम 1,2,3 है और B जो है 1,2,3,4 है तो यहाँ पर A के सारे element B में हैं लेकिन B के सारे element A में नहीं है तो A, B का proper subset कहलाएगा यहाँ पर हम इसको सो करेंगे A is proper subset of B तो इसका notation यहाँ पर बनेगा A is proper subset of B यानि कि यह जो horizontal U हमने right side में लिया है यह तो हम लेंगे लेकिन इसके नीचे equal नहीं लगाएगे और improper subset होता है हमारा जब A, B का subset हो और B भी A का subset हो एक example आप इसका देखिएगा यहाँ पर जैसे कि A जो है वो हमने माल लिया A, B, C, D है और B जो है B, C, A, D है तो यहाँ पर देखिए कि A के सारे element B में है और B के सारे element A में है तो A और B यहाँ पर एक तरीके से equal set हुआ यहाँ पर तो हम इसको सो करेंगे A is improper subset of B मतलब कि A, B का subset भी है और equal set भी है तो यह कहलाएगा A is improper subset of B तो आप इन example से proper और improper subset आप समझ गये होंगे कि क्या होता है यहाँ पर तो एक बार और इसको देख लिए कि अगर A के सारे element B में है लेकिन B के सारे element A में नहीं है तो proper subset और A के सारे element B में है और B के भी सारे element A में है तो यह कहलाएगा improper subset अब हम आते हैं power set power set क्या है the collection of all subsets of a set A is called the power set of A मतलब क्या है इसका कि जैसे कोई set A है तो हम उसके सारे subsets ले लेंगे और उनसे एक set बना देंगे तो उस set को कहेंगे power set और इसको denote किया जाएगा P A से अब इसको आप example से समझिएगा यहाँ पर जैसे की माल लीजिए कोई set A है इसके elements है small A और small B दो elements हैं अब हमें इसका power set लिखना है तो हम करेंगे क्या कि इस set के जितने भी possible subsets होंगे जितने भी possible subsets होंगे उनको हम लिख लेंगे पहले और फिर उनसे एक set बना देंगे तो यहाँ पर पहले हम इसके सारे possible subsets लिखते हैं तो अब जैसे मैंने set लिखा A देखिए यह एक set बने बनाया इसी का एक element लेके तो अब अगर हम देखें कि इस set के सारे element इस set में हैं तो यह set जो है वो इस set का subsept होगा अब हमें ऐसे ही यहाँ पर सारे हमें इसके subsets लिखने पढ़ेंगे अब जैसे हमने दूसरा element ले लिया B तो अब हम देखते हैं इस से एक हमने set बना दिया तो इसके सारे element इस set में है То ये set भी इसका subset होगा तो अब हम इसके दोनो element A और B ले ले लेंगे A, B ये हमने ले लिया तो अब ये जो हमने set बना दिया दोनोens element लेके इसके भी देखिए सारे elements जो है वो इस set में है तो यहाँ पर ये set भी जो है वो इसका subset होगा तो अब हमको दिख रहा होगा कि बस यही 3 है लेकिन एक जो null set होता है empty set ये null set हमने एक बनाया ये हर set का subset होता है, देखिए हम यह कह सकते हैं कि नहीं कि इसके सारे element इस set में है क्योंकि इसमें कोई element है ही नहीं, तो इस तरीके से null set या empty set जो होता है वो हर set का subset होता है, तो अब देखे यहाँ पर हमने इस set के जितने भी possible subsets है वो लिख लिए, अब हमें इनसे एक set बना देना है, तो इनसे set बनाने के लिए क्या करना होता है कि इन सब के बीच में हम comma लगा देंगे और set के लिए elements को medium bracket में लिखा जाता है, तो एक medium bracket all ले लेंगे यहाँ पर तो इस तरीके से यह जो भी हमारा set बना, यह इस given set का power set कहलाएगा, इसको हम show करेंगे PA से एक और example आप देखिए यहाँ पर students जैसे माल लीजिए कि set A है 1, 2, 3 अब हमें इसका power set लिखना है, तो power set के लिए फिर वही काम इसके सारे possible subsets लेंगे यहाँ पर तो students यहाँ पर पिछले example में हमने क्या देखा कि हमने पहले इसके single single element ले लिए, एक element लेके set बनाए, फिर 2-2 element लेके set बनाए और आखरी में एक null set, empty set ले लिया तो system क्या है यहाँ पर कि पहले हम एक-एक element के सारे set बना देंगे फिर 2-2 element के सारे set बना देंगे, अब यहाँ पर 3 element हैं, तो 3 element के भी सारे set बनाएंगे, तो वो केवल एक ही set बनेगा 3 element का और आखरी में, last में हम एक null set ले लेंगे और उनसे एक set बना देंगे तो अब आप देखिएगा, यहाँ पर हम single element ले रहे हैं फिर 2 ले लिया, फिर 3 ले लिया, फिर 2-2 element ले ले लेते हैं 1-2 ले लिया, हमने 2-3 ले लिया, इनसे set बना दिया फिर 1-3 ले लिया तो आप ये देख रहोंगे इस तरह से ये single single elements लेकर हमने set बनाया ये double double element, two two elements लेकर हमने set बनाया तो ये जितने भी set बनने हैं वो इस set के subsets हैं हमें इसके सारे possible subsets लिखने हैं अब हम यहाँ पर क्या करेंगे? तीन तीन elements लेकर set बनाएंगे तो जब हम three elements का set बनाएंगे तो किवल एक ही set ये one, two, three बनेगा अब हमको आखरी में empty set, null set ले लेना चाहिए तो वो एक set लिया हमने और इसको खाली छोड़ दिया या हम यहाँ पर इसकी जगे five भी लिख सकते हैं मैंने पिछले वीडियो में बताया है lecture one में कि null set या empty set को इस तरीके से ये खाली छोड़ के भी so किया जाता है और five से भी so किया जाता है तो अब यहाँ पर देखिए हमने इस set के सारे possible subsets लिख लिए अब हमें इन से एक set बनाना है तो इसके लिए हम करें क्या इन सब के बीच में कॉमा लगा देंगे सारे elements अलग-अलग so होने चाहिए और इनको हम एक medium record के अंदर लिख लेंगे तो यह जितने भी possible subsets थे उनसे एक set बन गया इसको PA से so करेंगे यह power set आ गया एक और example कुछ अलग type का हम देखते हैं students जैसे कि मा लिजिए set इसमें हम B ले लेते हैं तो इसके power set को हम so करेंगे P B से इसके power set को हम so करेंगे P B से ऐसे X अगर set है तो इसके power set को हम so करेंगे P X से तो अब देखिए यहाँ पर इसमें अलग क्या है इसको देखिएगा 1, 2 और एक element हमने इस तरह से ले लिया 3, 4 देखिए यहाँ पर जो हमारा given set है उसमें one, two, एक दो element यह हो गया और बाकी यह जो third element आया वो एक set के form में आ गया है इस तरीके से भी examples आते हैं बहुत important होते हैं यह तो अब काम हमको यही करना है working इसमें यही करनी है कि पहले single single element तो हमने one ले लिया फिर two ले लिया फिर यह एक element है आप इस पर विसेद ध्यान दीजिएगा इसको आप दो element ना समन लीजिएगा तो एक हमने यह ले लिया three, four तो देखिए हमने यह यहाँ पर three elements थे single single element लेके यह बना लिये sets अब हम double double elements लेंगे two elements के set बनाएंगे तो हमने one two ले लिया अब हम लेंगे two और इसको लेंगे three, four जो set है two, three, four इससे हम एक set बनाएंगे देखिए अभी हमने दूसरा और तीसरा element लिया है केवल इससे set बनाने के लिए हमको एक medium record लेना पड़ेगा इसमें विसेज ध्यान दीजिएगा तो यह second और third यह element लेके set बन गया अब हम लेंगे इस one को इसके साथ लिखेंगे one ले लिया और यह element ले लिया three, four यह विसेज ध्यान दीजिएगा बच्चों कि यहाँ पर यह set नही लेगा यह तो अब इनसे भी हमको set बनाना है यह तो एक medium record में अंदर हमने इनको रख लिया तो इस तरीके से देखिए यह single single elements के set बन गये फिर यह double elements के set बन गये अब हमको तीनों elements लेके एक set बना देना है तो यह one, two और three, four और इसको भी हमें एक medium record पर रखना है तो इस तरीके से ही हमारे यहाँ पर हमको single single double और triple elements के set मिल गये और एक हमको empty set लेना होता है जैसे मैं यहाँ पर empty set ले रहा था तो empty set या हम five भी लिख सकते हैं इसमें मैं five लिख दे अब इन सब के बीच में हम यहाँ पर कॉमा लगा देंगे जितने भी elements होंगे उनके बीच में कॉमा लगेगा और इन सब elements को हम एक bracket के अंदर लिख लेंगे तो इस तरीके से यह b का power set आ गया इसको हम so करेंगे p, b से तो इस तरह से students आप इन example से किसी भी set के power set को कैसे लिखा जाएगा यह आप समझ चुके होंगे अब यहाँ पर एक मैं formula important formula बता रहा हूँ कि अगर किसी set में if na equal to माल लीजिये कि p है means कि किसी set में अगर p element है तो उसके power set में then number of elements in power set किसी set में अगर p element है तो उसके power set में 2 to the power p element होंगे मतलब जैसे इसको समझ यहाँ पर कि इस set में 2 element है तो इसके power set में आप देखिए 1, 2, 3, 4, 4 elements आए तो यह 2 to the power 2 हो जाएगा यहाँ पर 2 elements है तो 2 to the power 2 यानि कि 4 elements आए इसके power set में अब इसमें देखिए 3 elements है तो यहाँ पर p की value 3 है तो इसमें जाँ हम रखेंगे 2 to the power 3 तो यहाँ पर 2 to the power 3 8 elements आएंगे यह देखिए 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 इसमें 8 elements आए तो इस formula का क्या use है यह आप समझ गया होंगे कि किसी भी set के power set में कितने element आएंगे उसके लिए यह formula हम use करेंगे students अब हम आते हैं कुछ important points पहला point क्या है कि A belongs to PA यह true है कि false है तो देखिए इसका मतलब है कि A जो set है वो belong करेगा PA में power set में मतलब A set जो है वो उसके power set में होगा तो आप इस बात को आप देखिए जैसे यह set था AB तो आप यह देख रहे हैं कि यह set AB जो है यह two elements का जो हमने set लिया था वो इसके power set में है तो यानि कि A जो है वो power set को belong कर रहा है ऐसे ही यहाँ पर देखिए one two three यह set A था तो यहाँ पर यह one two three set देखिए यह भी A है तो यह इसमें belong कर रहा है तो कुल मिलाके यहाँ पर यह जो भी लिखा है यह statement true है आप यह समझ यह होंगे यह true statement है अब ऐसे ही यहाँ पर देखिए students लिखा है five belongs to A तो जैसे यहाँ पर देखिए यह five यह null set A की बात है जैसे मैंने यहाँ पर null set यह इस तरह से खाली set छोड़ा जाता है या उसकी जैसे फाई ले लिया था तो यहाँ पर यह भी देखिए कि इसके power set में PA में belong कर रहा है तो यानि कि यह भी true है अब देखिएगा यहाँ पर A is subset of PA A is subset of PA यहाँ पर यह जो set है वो इसका subset है कि नहीं है इसको देखिए तो यह students देखिए यह false statement है क्यों क्योंकि A के सारे element PA में होने चाहिए तब A PA का subset होगा तो A के यह दो element है A और B यह इस देखिए PA में कहीं पर भी नहीं दिख रहे होंगे यह A और B set के form में लिखे हैं जबकि यहाँ पर इसके elements A और B हैं तो यह अगर यहाँ पर बिना bracket के A और B इस तरह से लिखे होतें तो हम कहते कि A के सारे element PA में हैं तब A B का subset होता लेकिन यहाँ पर यह A जो bracket में लिखा है मनदब एक set के form में लिखा है और यह A यह अलग-अलग यहाँ पर बाते हैं तो कुल मिला के A के सारे element PA में नहीं है तो यह false होगा students अब हम आते हैं इस fourth point पर 5 is subset of PA यानि कि 5 जो है वो power set A में होगा तो यहाँ पर आप देख रहे हैं यह null set जो है वो power set में है तो यह statement जो है वो हमारा true है sorry यहाँ पर यह true होगा यहाँ पर यह अब आते हैं next statement में students जैसे यहाँ पर अगर कहीं लिखा है 5 belongs to A इसको आप धंग से देखिएगा 5 जो है वो A में नहीं है 5 A में नहीं है यानि कि यह statement जो है वो हमारा false होगा एक और statement देखते हैं students जैसे लिखा है 5 is subset of A तो 5 is subset of A यह यहाँ पर true होगा क्योंकि 5 जो है वो A का subset है मैंने जैसा कि यह बताया 5 मतलब यह null set हर set का subset होता है तो यह जो statement हमारा है 5 is subset of A यह true statement है students देखिएगा इन points को अगर आपको धंग से ना clear हुए हों तो एक बार rewind करके इतना आप फिर से ढंग से देखिएगा तो आपको यह points clear हो जाएंगे तो अब इतने से आप power set और subsets क्या होते हैं proper improper sets या समझ चुके होंगे अब इससे related question आप अपनी exercise से लगा सकते हैं students students